Hello friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ मूंगफली दाने की चिक्की या पापड़ी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। मूंगफली दाने की चिक्की या मूंगफली की पापड़ी बनाने के लिए 150 ग्राम मूंगफली के दाने लिया है। इन्हें रोस्ट करना है। करीब चार से पाँच मिनट इन्हें रोस्ट करें और गैस का फ्लेम मीडियम या मीडियम स्लो फ्लेम पे रखें। तेज पे ना करें, क्योंकि तेज में करने पर ये जल सकते हैं। में मूंगफली के दाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। ये देखिए, जब अच्छे से भुन जाते हैं तो ये अपने ही आप छिलके छोड़ देते हैं। अब इन्हें किसी भी प्लेट में निकाल लें। ध्यान रखें, इसको कढ़ाई में ना रखे रहने दें, क्योंकि कढ़ाई मोटी होती है और ज़्यादा देर तक के लिए गर्म बनी रहती है। यदि मूंगफली के दाने इसमें रखे रहेंगे तो जल जाएंगे। जब ये ठंडे हो जाएं उसके बाद इनके छिलके अलग कर लें। अच्छे से छिलका अलग करें, क्योंकि छिलके के कारण कड़वापन आ जाएगा। ये देखिए, सभी के छिलके अलग कर लिया है और इन्हें बीच से इस तरीके से ब्रेक कर लें सारी मूंगफली के दाने को। मूंगफली के दाने पहले से तैयार करके रख लिया है। अब फ्राई पैन या कढ़ाई में डेढ़ सौ ग्राम गुड़ लें। जितना गुड़ लें उतना ही मूंगफली के दाने। गुड़ को बारीक काट के ही यूज़ करें। इसमें हाफ टेबल स्पून शुद्ध देसी घी डालें और वन टेबल स्पून पानी ऐड करें। इससे ज़्यादा पानी ऐड ना करें। पानी और घी इसलिए ऐड किया है ताकि जल्दी से मेल्ट हो जाए। और गुड़ इसलिए बारीक काट कर यूज़ करें क्योंकि गुड़ की अलग अलग वैरायटी होती है। कुछ गुड़ जल्दी मेल्ट हो जाते हैं और कुछ गुड़ नहीं हो पाते हैं। गैस का फ्लेम स्लो पे रखें, तेज़ में ना पकाएं, नहीं तो ये गुड़ जल जाएगा। और इसका अच्छे से पकाना ज़रूरी होता है। जब ये अच्छे से पकेगा तभी हमारी पापड़ी खाने में अच्छी लगेगी और दांत में चिपकेगी नहीं। जब ये पकता नहीं है तभी ये शिकायत होती है कि हमारी पापड़ी खाने में चिपक रही है। एक से दो मिनट तक पकाने के बाद इसे चेक करना है। किसी भी बर्तन में पानी लें और इसकी दो तीन ड्रॉप इस पर डालकर देखें। दो से तीन सेकंड बाद इसे छूकर देखें। यदि हाथ पर लेने पर ये खिंच रहा है, ठीक से टूट नहीं रहा है, इस तरीके से ये लंबा लंबा खिंच रहा है, तो इसे लगभग पंद्रह से बीस सेकंड और पकाएं। इस तरीके से आप बार बार चेक करने के लिए पानी में इसकी बूंद डालकर चेक कर सकते हैं। पंद्रह से बीस सेकंड पकाने के बाद इसकी दो तीन ड्रॉप फिर से पानी में डालकर देखें। इसे चेक करके देखें, हल्के हाथ से भी तोड़ने पर आसानी से टूट रहा है और हाथ में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तब आप कढ़ाई में मूंगफली के दाने डालें। मूंगफली के दाने कढ़ाई में डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। किसी भी प्लेट या थाली के पीछे साइड घी लगाएं, घी ज़्यादा मात्रा में लगाएं। ये काम हम पहले से करके रख लेते हैं। मूंगफली गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है। ध्यान रखें, मूंगफली जब कढ़ाई में डालते हैं तो उसे ज़्यादा गर्म नहीं करना होता है, बस मिक्स करना होता है, गुड़ के साथ अच्छे से लिपट जाए। इसे थाली में पलट दें।
थाली या प्लेट में ज़्यादा मात्रा में घी लगाते हैं तो ये पापड़ी सूखने के बाद आराम से निकल जाती है। अब किसी भी चम्मच में पीछे साइड घी लगा लें और इस तरीके से दबा दें ताकि ये सही शेप में आ जाए, इस तरीके से। और अब किसी भी बेलन में घी लगाएं और इसे इस तरीके से ऊपर चला दें ताकि ये इक्वल हो जाए पूरा। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें चाकू से इस तरीके से निशान बना दें, क्योंकि जब ये अच्छे से सूख जाएगा तो चाकू से निशान बनाना मुश्किल हो जाएगा और पीस नहीं निकल पाएंगे। अब इसे ठंडा होने के लिए रख दें, उसके बाद इसे निकाल लें। ये देखिए, इस तरीके से सारे पीसेस निकाल लें। कितनी अच्छी पापड़ी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास मेरा वीडियो शेयर करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Okay friends, bye bye.